अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Faisal Muhammed और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Views of Faisal Muhammed. कल जो कुछ सारा दिन होता रहा इस्लामाबाद में आपने देखा, और कल मैंने सुबह वीलॉग करके आपको बता दिया था कुछ, और रात को भी मैंने फिर एक वीलॉग करके आपको ये कहा था। और जो लोग मुझे ट्विटर पर फॉलो करते हैं उनको भी मैंने बताया था कि हुकूमत के पास चौबीस घंटे हैं, वो फ़ैसला कर ले कि उन्होंने क्या करना है, वरना अदरवाइज़ फिर फैसला कोई और करेगा। तो गालिबन कुछ मामला उसी पस मंज़र में हुए हैं, लेकिन आपको याद होगा जो लोग मेरे वीलॉग को सुनते हैं, मैंने दो तीन दिन पहले कहा था, इस्टेब्लिशमेंट को भी कहा था और यहाँ भी कहा, मैंने स्टेटमेंट भी अखबारात में भी दिए कि आपको आईएमएफ से रिलीफ नहीं मिलेगा, आपको आईएमएफ से रिलीफ नहीं मिलेगा। उसकी वजह यह है कि आईएमएफ बुनियादी तौर पर Pakistan को एक मुआशी बहरान में मुब्तला करना चाहती है। ये मैं बारहा कहता रहा हूँ, लेकिन आप फिर वही बात है ना कि आप उसी अत्तार के लौंडे से दवा लेते हैं जिसके जिसके मतलब कहते हैं क्या नुस्खे लेके आप बीमार हुए हैं, कुछ इसी किस्म की। तो सवाल ये पैदा हो रहा है कि एक चीज़ जब खुली थी हर चीज़, तो उसके ऊपर फिर क्यों एतमाद? हमने कहा इस्टेब्लिशमेंट को कि भाई आप ठीक है, हमें पता था कि भाई इनका मसला है जब तक आईएमएफ, क्योंकि एक मजबूरी थी, सऊदी अरब ने भी कह दिया, सबने कह दिया कि जब तक आईएमएफ का नहीं मामला होगा हम आपको पैसे नहीं देते, आप तो इससे के ऊपर भी तो काम किया जा सकता था ना। मैंने मैंने भी आपको कहा कि मेरा भी कुछ सिफारती थोड़ा सा हल्का है, अगर आप कोशिश करते तो हो सकता था, लेकिन आप डिपेंड ही पूरा आईएमएफ पर गए, तो मैंने कहा नहीं होने वाला वो। नतीजा ये हुआ कि कल मना हो गया आईएमएफ की तरफ से। जब आईएमएफ की तरफ से मना हो गया तो डेट मीन के फिर हुकूमत का तो फिर समझे आपके जाने का फैसला हो गया एक तरीके से। तो नतीजा क्या था कि जब ये फैसला कर लिया एस्टेब्लिशमेंट, तो एस्टेब्लिशमेंट इसी रुकी हुई थी कि भाई हालात ख़राब हैं, आईएमएफ से मसला हो जाता है, शायद कुछ मामलात को बजट का, मैंने आपको पहले भी कहा था कि मामला चल रहे हैं बजट से पहले, बजट से। बहरहाल जब ये बात हो गई सारी, तो फिर इमरान खान साहब को यकीन दहानी करा दी गई। जब मैंने कहा कि भाई चौबीस घंटे हैं, मैं वरना सारे चले आएंगे, तो फिर उन्होंने इमरान खान को यकीन दहानी करा दी। अच्छा, अब यकीन दहानी जो हुकूमत ने कराई उसके अंदर मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे लोग बहुत बातें कर रहे हैं, ठीक है, सबकी बातें दुरुस्त कह रहे हैं लोग, अलग अपना अपना अंदाज है, लेकिन एक बात मैं बता दूं आपको कि मेरी खबर है कि इस तमाम सूरत में एस्टेब्लिशमेंट ऑन बोर्ड थी, मतलब ये खुद से ही नहीं हुआ सारा काम।
जब मैंने <coughs> कल कहा था ना शाम को, तो ऐसे नहीं कह दिया था, मैंने टाइम दिया था कि 24 घंटे के अंदर कुछ ना कुछ कर लें आप, वरना सब जाएंगे और फौज को तलब कर लिया, फिर आपने कहा फौज भी आ गई थी। तो उसमें हुकूमत ने क्या किया कि एक याद दहानी कराई या एक यकीन दहानी करके या नोटिफिकेशन या समरी जो भी आप कह लें उसको उन्होंने लिख के मतलब किसी के हवाले कर दी, उनका के लिए जनाब ये काम हो गया। लेकिन पसे पर्दा हुकूमत ने यह सोच के रखा कि हमने एक काम ये करना है कि कम से कम चार पाँच दिन इसमें ले लेना है, ताकि जो काम फौरी तौर पर हमने करने हैं वो हम कर लें। वो समरी निकलवा के या ऐलान करके या ज़मानत करके जो आप कह लें, जो जिससे कि मतलब खान साहब मुतमिन हो जाते हैं, वो उन्होंने करवा के खान साहब को फिर फ़ोन करवा दिया, इतला करवा दी खान साहब को। सुबह ये बातें चल रही थी, मैंने कहा था आपको कल कि सुबह तक कोई बात नहीं थी, ये बात हुई बारह एक बजे के बाद ये मामला तय हुए जब आईएमएफ से फाइनल की। मैंने तो सुबह ही, एक तो मैंने सुबह भी लॉक कर दिया था आपको, सुबह मैंने बता दिया था। और बारह एक बजे के बाद जो बातचीत हुई उसके अंदर ये मामला तय पाया, ठीक है। अच्छा, जब खान साहब को पता लग गया था तो खान साहब आए थे जब यहाँ पे इस्लामाबाद में, तो ठीक है बहुत से लोग कह रहे हैं गलती हुई खान साहब से, नहीं हुई, वो एक अलहदा चीज़ है। लेकिन यहाँ मैं बता रहा हूँ आपको कि ये मामला जो था तय हो गया था और तयशुदा खान साहब को guarantee दी गई है, और मैं समझता हूँ कि इस guarantee में शायद उनके साथ फ्रॉड नहीं होगा, शायद मैं कह रहा हूँ, यानी टेन परसेंट अभी भी चांस है, हालांकि वो उन्होंने लिख के दिए समरी, एस्टेब्लिशमेंट ऑन बोर्ड है, लेकिन टेन परसेंट मैं बता रहा हूँ कि इसमें अभी भी ट्रैप होने का खतरा है, टेन परसेंट ज़्यादा नहीं। उसकी वजह यह है कि खान साहब अगर आ जाते और आकर, या जब उन्होंने खान साहब ने ऐलान किया था पाँच दिन का या छः दिन का, तो अगर वो ये बता देते ना, मतलब जिन्होंने जिस कुव्वत ने उनसे ये कहा कि छः दिन बाद आपको या पाँच दिन का आप टाइम दे दें, हो गया फाइनल हो गया, अगर वो ये कह देते खान साहब कि हमें यकीन दहानी करा दी गई है कि इलेक्शन जो है वो छः दिन के अंदर या पाँच दिन में हो जाएंगे, असम्बलियाँ बर्खास्त हो जाएंगी, तो हम इस यकीन दहानी की बुनियाद पर जा रहे हैं, ताकि लोगों को ये पता हो जाता कि भाई एक फैसला हो गया है। लेकिन खान साहब ने जो अचानक कह दिया कि अब मैं अल्टीमेटम दे रहा हूं, तो ये ज़रा कुछ मैं समझता हूं कि थोड़ी सी आ, मिस आ, मतलब कहते हैं कि एडवाइस गलत हुई इनकी। अच्छा, दूसरी एक बात ये कि अब वो लोग ये भी कह रहे हैं कि भाई वहाँ बैठना, देखिए बैठने की बात बताऊँ, एक लिहाज से मैं फैसला इसलिए कह रहा हूँ अच्छा था कि खान साहब से जो शुरू में गलती हुई थी ना, पहली गलती तो मैं आपको बताया था उसी वक्त हुई थी जब खान साहब ने असम्बली नहीं तोड़ी, वो खान साहब की गलती थी। मैंने उसी वक्त कहा था आप असम्बलियाँ तोड़ दें, वो आपको जानी नहीं था वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। आपने देखा कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का चक्कर चलने लगा, हालात हैं, खान साहब को सब कुछ पता था, हमें पता है, खान साहब को भी पता था, खान साहब को तोड़ देना चाहिए असम्बलियाँ, नहीं तोड़ी खान साहब ने। अच्छा, फिर उसके बाद वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ गया, चलो वो भी हो गया, सब कुछ हो गया। अब मसला ये था कि खान साहब जब आए थे ना, इतने खान साहब ने जलसे किए, तो आपको याद होगा मैं बारहा कहता रहा था कि आप जब जाए ना तो आप लॉन्ग मार्च का नाम ना दें उसे, आप एक जलसे का नाम दे देते कि भाई हमने इस्लामाबाद में जा रहे हैं और इस्लामाबाद में जाएंगे और बहुत बड़ा जलसा करेंगे हम, और जलसा सब आए, क्योंकि जनाब ये अब सारे लोग आते जलसे के अंदर, कहते भाई बड़ा जलसा होगा, मैं उसमें तकरीबन हम एक दिन पूरा देंगे, बड़ा जलसा करेंगे, लोग जो भी दूर दूर से आना है हम जलसा लंबा करेंगे, उसमें पोर्शन रखेंगे, हम सारा दिन जलसा चलाएंगे। लॉन्ग मार्च का ना, नाम ना देते आप, ये गलती की मैंने पहले भी कहा था। अब लॉन्ग मार्च का नतीजे का जब पता लग गया ना हुकूमत को लॉन्ग मार्च आया, तो उन्होंने फिर आपके लिए ऑब्स्ट्रक्शंस खड़ी कर दी रास्ते में। जब ऑब्स्ट्रक्शंस खड़ी की आपके तो वो बंदे आने आ नहीं पाए सही तरीके से, फिर भी बहुत बड़ी तादाद आई, इसमें कोई शक नहीं। तो खान साहब ने जब उन्हें कहा ना कि जो नहीं आ सकता वो वहीं रुक जाए, चलो वो तो बात ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन जो ऑब्स्ट्रक्शंस आई, जो रुकावटें आई, जिसकी वजह से इतना लड़ाई झगड़ा हुआ, और फिर सबसे बड़ी बात है कि इस लॉन्ग मार्च के ऐलान की वजह से जो हुकूमत जो कि खान साहब के मुखालिफ है, जो खान साहब को नुकसान पहुंचाना चाहती है, उसको ये मौका मिल गया कि उसने अपने रेंजर्स की, मैं कल बता चुका हूँ, और अब तमाम गुल्लू बटों को और मुल्ला बटों को शामिल करने का उसका प्लान, इनको उनको प्रोग्राम मिल गया, मौका मिल गया उनको। अगर ये ना होता, खान साहब सिर्फ जलसे देखिए कैसे बेहतरीन जा रहे थे, ऐसे ही जलसे कि भाई इस्लामाबाद में हम जलसा कर रहे हैं, डी चौक के पास, डी चौक का भी नाम नहीं लेते हम, डी चौक के पास कर रहे हैं भाई, ठीक है। तो नतीजा क्या होता है कि जब लोग जमा हो जाते हैं उसके बाद खान साहब तकरीर करते घंटा से और कहते हैं कि लो जनाब अब हम यहाँ पर आ गए, अब हम असेंबलियों के करीब जा रहे हैं और हम यहाँ से नहीं उठेंगे और आज के बाद यहाँ से कोई भी असेंबली का मेंबर नहीं गुजरेगा, अब हम यहाँ से तारीख लेके जाएंगे। तो नतीजा क्या होता कि जब असेंबली के मेंबर्स का आप कहते कि वो नहीं जा सकते या रोक देते या कहते कि आज के बाद कोई ऐसा काम नहीं होगा, ऐलान नहीं होगा, तो फिर ये काम ना होता जो आज उन्होंने कर दिया। खैर ये भी कोई ऐसी खतरनाक बात नहीं है, हो गया, कोई बात नहीं, कोई डरने की बात नहीं। इन्होंने ये कर लिया ना, जो काम चार साल तीन साल में नहीं करा सके, तो उन्होंने मुझे इस बात पर बड़ा गुस्सा है कि तारीख वतन के साथ उन्होंने ज़्यादती की, जो गैर मुल्की हैं उनके साथ ज़्यादती की, लेकिन चलिए कोई बात नहीं, उसमें भी एक हो सकता है कि अब नया खान साहब जब आएंगे, मैंने कहा ना खान साहब को अब इतनी सपोर्ट लोगों को देनी चाहिए कि खान साहब को ये कम से कम इक्यानवे बानवे फीसद जो है ना ये अब लोग वोट डालें हर सूरत के अंदर, और डालना पड़ेगा इनको, तब धांधली के चांसेस नहीं होंगे। लेकिन अगर वो हो ना खान साहब का कहीं वो सत्तर फीसद और बहत्तर फीसद या, तो फिर जो है ना वो उसमें ज़रा धांधली के चांसेस होंगे। लेकिन जब आप एटी से ऊपर ले जाएंगे वोट, वोटिंग, तो कितनी धांधली करेंगे। तो ये एक चीज़ है कि जितने भी गैर मुल्की हैं फॉरेनर, वो कोशिश ये करें कि भाई अपने तमाम घर वालों को कहें कि भाई Pakistan में कुछ भी हो जाए आपने जो है किसी को वोट नहीं डालना है, कुछ भी हो जाए आप आपने पीटीआई को डालना है, जो भी एक्स वाई जेड, ठीक है ना। तो ये एक हो सकती है बात। और ये भी होगा कि जब इंशाल्लाह आ जाएंगे तो ये मामला जो है निकल जाएंगे। लेकिन बुनियादी तौर पर कहने का मतलब कि यहाँ पे उन्होंने खान साहब को ट्रैप कर लिया, खान साहब से चार पांच दिन का टाइम दिलवा दिया और टाइम दिलवाने के बाद उन्होंने अपनी जल्दी जल्दी से सारे काम करने शुरू कर दिए, ये जो उन्होंने आज ड्रामेबाजी की है। तो खैर ये कहते हैं कि यहाँ अच्छा, अब लोग ये कहते हैं क्या फैसल साहब बताया गलती हुई, गलती थी भी नहीं थी, गलती थी। ये मैंने आपको बताया ना कि इनको जलसे का नहीं कहना चाहिए था, उसको सॉरी लॉन्ग मार्च का नहीं कहना था, जलसा कहना था। और कहते अच्छा, अब मसला ये था कि बेहतर क्यों किया, ये भी सवाल आप पूछ सकते हैं। भाई बेहतर इसलिए था क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था कि इन्होंने एक प्लान बनाया था, बड़ा खूनी प्लान। खूनी तो वैसे भी हो गया, अब चार पांच बेचारे शहीद हो गए, पता नहीं कितने लोग। खूनी प्लान ये था कि यहाँ पे जो उनके जो गुल्लू बटाए थे, जो अंदर फौजी सॉरी क्या कहते हैं उसमें लाए थे, क्या कहते हैं एफसी की वर्दी में और जो पुलिस की वर्दी में और रेंजर्स की वर्दी में लाए गए थे। मैं आपको बता, ये मैं वैसे नहीं बता रहा, हकीकतन लाए गए थे। क्योंकि मुझे किस किसने बताया, मुझे उसने बताया कि जो लोग वहां पे काम थे एजेंसीज के, जो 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 आए थे, वो कह रहे थे कि यार हमें बड़ी हैरत हुई, मतलब हमें पता लगा कि जनाब ये मतलब देखिए ना, अगर सिंध से आया हो बंदा तो पंजाब वाले को तो शायद पता लग जाता कि चलो पंजाब पूछ लिया भाई आप किस कंपनी से क्या है, as it is X Y Z जो भी तरीक़ेकार होता पता लग जाता। लेकिन बंदा कहता है कि मैं हूँ भी इधर कहीं, मैं लाले मूसा से आया हूँ या फलाने थाने से आया हूँ, फलाने से आया हूँ, या मैं सादिकाबाद से आया हूँ, लेकिन उसको सही वेयर अबाउट्स को नहीं पता। तो उन्होंने कहा दो तीन लोग, हमने कई लोग ऐसे देखे कि उनसे पूछा तो कुछ सेटिस्फैक्ट्री जवाब नहीं दे पाए। That mean कि there is wrong something at the bottom, मतलब उनका कहने का मतलब कि कहीं ना कोई दाल में काला था, हमें लग रहा था कि ये असल बंदे नहीं है। तो अब उन्होंने कहा हमने तीन चार लोगों से पता किया, फिर शनासाई, अच्छा पूछते थे अच्छा भाई आप किधर से, अच्छा जी वो मैं क्या कहते हैं बूरे वाला से हूँ, मतलब बूरे वाला खाने से, फलानी जगह से, एक्स वाई जेड किसी भी जगह से, अच्छा जी कौन सी जगह, अच्छा वो फिर जाहिर सी बात है लोग को पता होता है भाई फलानी जगह थाने में रहा या वहाँ एक्स्ट्रा के अंदर है या मतलब उसके अंदर इजाफी नफरी में है, स्पेशल ड्यूटी में है, तो कोई ना कोई बंदा पूछ लेता भाई फलाने साहब, वो फैसल साहब को जानते हो, फलाने साहब को जानते हो, तो वो भी पता नहीं। तो उन्होंने कहा कि हमने ऐसे बहुत सारे लोगों को चेक किया बाकायदा, हमें फिर यहाँ पे आके डाउट हुआ फैसल साहब के बहुत सारे लोग जो हैं ऐसे हैं जिनका ताल्लुक नहीं है किसी भी जगह से। जाहिर सी बात है जो डिपार्टमेंट का बंदा होता है उसको पता ही होता है, सिपाही सिपाही को समझता है कि सिपाही से कैसे पूछा तो पता लगेगा उस सिपाही है कि मतलब या कोई तरखान है, समझ गए आप, मैं बड़ा सलीस उर्दू में बात करूं आपसे। तो उन्होंने फिर मुझे बताया कि फैसल साहब ने चार पांच जगह चेक किया, lot of peoples are there, इसलिए फिर मैंने कहा था कि इस चीज से हो जाए, तो वो लोग लाए गए थे। अच्छा उनके जरिए प्लान ये था कि लोगों के ऊपर जो आए थे ना पीटीआई के कारकुन, उनके ऊपर उनसे मतलब वो शेलिंग भी करवाई, एक्सपायर शेलिंग चलाई, पत्थर वत्थर चलाए, देखा आपने पुलिस के आगे आगे गुल्लू पट्टा के। मकसद ये था कि वो रिएक्ट करें। <clears throat> अच्छा जब वो रिएक्ट करेंगे वो तो फिर वो तो नहीं देखेंगे ना कि कौन सा असली और कौन सा नकली, वो तो वर्दी देख रहे हैं, वर्दी देख के इधर भी मार रहे हैं पत्थर, उधर भी मार रहे हैं, इधर भी कुछ कर रहे हैं, उधर भी कुछ कर रहे हैं, इधर भी लाठियां फेंक रहे हैं, उधर भी लाठियां फेंक रहे हैं। तो नतीजा क्या था कि जो रियल थी ना फोर्स, वो उनको फिर मजबूर किया गया तशद्दुद के ऊपर। आप कल देखते रहे क्या हुआ। इसमें इनका बढ़ावा ये था कि जब अगर इमरान खान यहाँ पे आ जाते हैं और अगर डी चौक के ऊपर आ जाएंगे तो फिर क्योंकि आर्मी को तलब कर लिया था, तो इन्होंने प्लान ये बनाया था कि आर्मी से हम लड़वा दिया जाए। तो वो खबरें खान साहब को मिल गई थी और ये खबरें कुछ हमें भी मिली थी। जाहिर सी बात है खान साहब प्राइम मिनिस्टर हैं, जब हमें मिल सकते हैं तो उनके अपने भी लोग अभी हैं, ऐसी बात नहीं है, खान साहब के डिपार्टमेंट में लोग हैं बहुत सारे। उन्होंने बता दिया कि खान साहब इनका ये खूनी प्लान है। तो फिर खान साहब ने सोचा कि यार मामला तो इतना हो भी गया है, अब जो मुझे guarantee भी मिल गई है, तो फिर मैं खामखा इधर ठहर के और लोगों को बिला वजह तकलीफ भी दूं, बच्चे भी थे, औरतें आपने देखा है, तो फिर खान साहब ने मुनासिब समझा कि यार हम निकल जाएं। लेकिन एक मैं समझता हूँ, अगर खान साहब अगर ये कह देता ना लफ्ज़ जाने से, ये नहीं कहना था उनको कि मैं आपको फिर बुलाऊंगा, वो कहते थे कि जनाब हम जिस मकसद के लिए आए थे हमें guarantee मिल गई है, समझ गए, और अब हम उम्मीद करते हैं कि जिसने हमें guarantee दी है अब वो हमारा काम पूरा हुआ, और अगर हमारे से धोखा हुआ तो फिर हम देखेंगे क्या करना है। ये क्या कहना खान साहब अगर डिस्कस कर देते तो वो बात मैं समझता हूँ ज़रा बेहतर थी, लेकिन बहरहाल ठीक है, पा, पार्टी हेड है जो उसने किया किया। तो असल तमाम इस जो तज्ज़िया मेरे कहने का लबे लुबाब ये था कि इलेक्शन की तरफ हम जा रहे हैं, कोई इस पर शक नहीं, लेकिन सारा मसला ये है कि Pakistan की मुआशी हालत बेइंतहा ख़राब हो गई है। मैंने आज सुबह ट्वीट करके बताया था कि Pakistan की जो कई आलमी बैंक है बाहर के, सॉरी, उन्होंने Pakistan के लेटर ऑफ क्रेडिट को और उनकी तिजारत को एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया। That mean कि आप श्रीलंका की तरफ आप कदम आप बढ़ा चुके हैं। मौजूदा हुकूमत जो है, मैं आपको बता रहा हूं कि जो मौजूदा अशराफिया है मुल्क की, वो Pakistan को दिवालिया करना चाहती है, इसमें कोई दो राय नहीं। अब अगर देखें ना, अगर खान साहब रह जाते हैं, खान साहब को भी खुद सोचना चाहिए। अगर ये लोग कहते हैं कि भाई ठीक है, लोगों की एक अपनी सोच है कि भाई हम ये हमारी एस्टेब्लिशमेंट भी कहती है कि हमें आईएमएफ पे जाना था, लेकिन बहरहाल मेरी एक अपनी सोच है। <clears throat> America की एक सुप्रीम कोर्ट का मैंने पहले भी आपको जिक्र किया था, से चार महीने पहले अमेरिका की सुप्रीम कोर्ट का भी एक फैसला है, और ये इसी आईएमएफ और दूसरे मुल्कों के हवाले से कि अगर किसी रियासत के लोग अगर आईएमएफ का या सरकारी अगर पैसा वैसा खा जाते तो रियासत पर उसकी जिम्मेदार नहीं होती, क्योंकि बहुत सारे जो गबन करते हैं ना सियासतदान, बेसिकली उनके एसेट्स को पकड़ना चाहिए। तो बुनियादी तौर पर अगर इमरान खान आते तो इमरान खान ने यही बात आगे करनी थी जाके कि जनाब ठीक है इनसे पकड़े, हम तो क्या हाथ उठा दें। <clears throat> कई मुल्कों ने हाथ उठा दिया, उनका नहीं हम नहीं बात करते, ये हम देते हैं, जाओ भाग जाए आईएमएफ को, हम नहीं देंगे पैसा, ना है हमारे पास ना कुछ है, भूखा मरेंगे, कुछ भी करेंगे हम करेंगे। इस तरह भी मामला चल सकता था। और उस इस सूरत में आपके पास रूस भी है, रशिया भी खड़ा हुआ है, तो मामला इस तरह हो सकता है। लेकिन मुझे नहीं पता कि जब आईएमएफ के पास आप गए, फंस गए आईएमएफ के चुंगल में और बहुत बुरी तरह फंसे, तो अब उन्होंने मना कर दिया है, तो अब उसके बाद अब ये क्या करेंगे मुझे नहीं पता। ये कीमतें बढ़ाएंगे, कीमतें बढ़ाते हैं चालीस पचास लीटर सॉरी रुपए लीटर पे, तो आपको पता है क्या हाल होगा। तो ये सारी सूरत हाल है और देखें क्या होता है अगले पाँच छः दिन के। लेकिन बता दूं कि हम इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं। और अदालतों का आप देखिए कि अदालतों ने बहुत अच्छा काम किया। मैं बहुत पहले आपको कहता रहा हूँ कि अदालतें, लोग कहते थे कि फैसल साहब रिपेयर, मैंने आपसे कहा कि रिपेयर रिपेयर अदालतें कर रही मुसलसल। आज देखें उन्होंने दस पंद्रह दरखास्तें इमरान खान के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में लगा दी, तो अदालतों ने कहा कि सारी दरखास्तें वापस कर दी उन्होंने, उनका नहीं हो सकता। और इस वजह से आप देखा कि आज फिर दोबारा वो मरियम नवाज जो है भले घुटे घुटे अल्फाज के अंदर बात कर रही थी। तो बुनियादी तौर पर यह है, <clears throat> जो असल चीज़ है वो ये है कि आप लोग जो आज का जो मैंने कहा था कि मैं सारी मालूमात करके और आपको बताऊंगा कि क्या हुआ है। बहुत से लोग कहते हैं उसी बात बताएं बताएं, मैंने कहा भी बहुत सारी बातें चलनी, कोई कहेगा फ्रॉड हो गया, कुछ का ट्रैप सिर्फ ये हुए हैं कि कुछ मामलात के अंदर ये जो आज सुबह दो तीन कवानीन बन गए ना, जो इनकी असल वो थी कि उसको तारीकीन वतन को नहीं देना वोट का हक, इलेक्ट्रॉनिक मशीन नहीं करनी, और कुछ थोड़े से अपने मामला जो है ना वो इसको करने का इनको ये मौका मिल गया। बस यही समझिए आप, थोड़ा सा ट्रैप हो, लेकिन ये कोई ऐसी बड़ी बात नहीं, यहाँ थोड़े से ट्रैप हो गए, लेकिन चले कोई बात नहीं। खान साहब ने इतनी कुर्बानी दी और इतना लोग लेकर आए, लेकिन यहाँ बस तमाम सूरत हाल से मैं कह रहा हूँ कि बहुत से लोग कह रहे थे कि नहीं ये तो फ्रॉड हो गया, खान साहब के साथ कुछ नहीं होगा। नहीं, ऐसी बात नहीं है, guarantee दी है उन्होंने, जिन्होंने guarantee दी है वो इलेक्शन की guarantee दी है। लेकिन अगर खुदा ना खास्ता ये काम नहीं होता तो फिर खान साहब को सोचना चाहिए कि क्या करना होगा। लेकिन अब खान साहब को एक मशवरा है कि अब जो है ना वो अपनी मुट्ठी बंद रखेंगे। और लोगों को बहुत सारे लोग कह रहे थे हम डिसार्ट नहीं, डिसार्ट होने की कोई ज़रूरत नहीं, कोई ज़रूरत नहीं डिसार्ट होने की, कोई कोई नहीं मसला, आए थे ठीक है, लेकिन ये दोबारा आने का चक्कर नहीं होगा, कुछ और करेंगे, क्या करेंगे ये फिर बात की बात है। इसीलिए आज के लिए बस इतना ही, और देखते हैं क्या होता है सूरत हाल। Pakistan के हालात जो है माशी बहुत ख़राब हैं, सियासी सूरत हाल भी बहुत ख़राब है, तो देखते हैं क्या बनता है मामला कि अब ये इमरान साहब को भी देखना पड़ेगा। और इमरान खान साहब के साथ कुछ लोग अभी भी हैं, मैंने आपको पहले बताया था कि जो खान साहब के साथ हैं, जो मुखलिस नहीं है अभी भी, खान साहब को उन पर भी नज़र रखना पड़ेगी, क्योंकि मैं आपसे अभी भी कह रहा हूँ कि ये जितनी भी पैगाम रसानी खान साहब के साथ होती रही है, इसमें अभी भी कहीं ना कहीं खान साहब को क्रॉस करने की कोशिश की गई है। मतलब कोई किसी से राब्ता करता है, कोई किसी से राब्ता करता है, और खान साहब को गड़बड़ करने की कोशिश करते हैं। कुछ पैराशूटर्स भी हैं, खान साहब को देखना पड़ेगा और इन पैराशूटर्स को अभी हटाना भी पड़ेगा। और बाद में देखिए क्या होता है सूरत हाल। बहरहाल ये कि खान साहब का अभी तक खान साहब की ग्रिप है, और छोड़ दें आप ये मरियम नवाज़ जिस तरह बात करें, बहुत से चैनल पे मैं कह रहा था कि वो मरियम नवाज़ बड़े खुश हैं, तलाल चौधरी, वो जो, जो कुछ कहना है खान साहब को जिसने guarantee दी है, अगर वो guarantee से फिरेगा तो फिर यहाँ हालात जो है ना बहुत ज़्यादा ख़राब होंगे, ठीक है। और उसके बाद फिर कोई चीज़ नहीं, फिर कोई गुंजाइश नहीं होगी। मुझे नहीं लगता कि ये guarantee से फिरेंगे। देखिए इंशाल्लाह क्या होता है, कल जो भी नई सूरत हाल बनती है उस पर अपना तजज़िया लेके हाजिर होंगे। तब तक अल्लाह हाफिज़।